Hey guys welcome back to my channel this is Pragya and आज की वीडियो में तो आपको पता चल गया होगा थंबनेल तो देख ही लिया है। तो आज मैं ऑर्गेनाइज करने वाली हूँ study space on bed so I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली है। सो video को शुरू करने से पहले LIKE कर लो चैनल को Subscribe कर लो और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना क्योंकि इसके बिना Subscribe करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा और आपको मेरी videos की नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी। सो, video को शुरू करते हैं। सो, एक चीज़ मैंने लास्ट वाली वीडियो में भी बोली थी इस वीडियो में भी बताऊँगी क्योंकि सबके घर की सिचुएशन अलग अलग होती है। आपका घर कैसा भी हो आपका बेड कैसा भी हो मेक श्योर कि जिस भी आप रूम में study कर रहे हो ना वो रूम जो है उस रूम में प्रॉपर सनलाइट आ रही हो उसमें ज़्यादा नॉइस ना हो ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन ना हो जिसमें लोगों का आना जाना कम हो। अगर ज़रूरत पड़े तो आप स्टोर रूम में भी study कर सकते हो उसको क्लीन करके वहाँ पे अपना study एरिया बना लो बट लाइट होनी चाहिए और डिस्ट्रैक्शन नहीं होना चाहिए। सो, ये जो बेड आप देख रहे हो बैकग्राउंड में ये बेड होने वाला है जिसको मैं ऑर्गेनाइज करने वाली हूँ।
सो, सबसे पहले तो आपका जो बेड है ना उसके ऊपर आपको एक क्लीन चादर बिछाना है। तो बेडशीट बिछाने के बाद आपका जो बेड का बैक सपोर्ट जो होता है ना आप उसके ऊपर अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ कर सकते हो। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको दिखाऊँगी एक दो चीज़ें मैं इसके ऊपर रख रही हूँ। तो आपको जितनी चीज़ों की ज़रूरत हो आपको लगता हो कि आपको इन इन चीज़ों की study के टाइम पे ज़रूरत पड़ सकती है जिससे कि आपको बीच बीच में उठ करके कहीं जाना ना पड़े तो आपको वो वो चीज़ें यहाँ पे रख लेनी है। तो ये जो बैक सपोर्ट है, इसका आप यूज़ कर सकते हो जिससे कि आप कम से कम एरिया कवर करोगे अपने सामान को रखने के लिए। फिर आपको लेना है एक कार्डबोर्ड और इस कार्डबोर्ड के ऊपर आप देख रहे हैं कि ये जो कर्टन है, मैं इसको इसके ऊपर फोल्ड कर रही हूँ, पूरा कवर कर रही हूँ इस कार्डबोर्ड को। इससे क्या होगा कि ये थोड़ा दिखने में भी अच्छा लगेगा। तो मैंने यहाँ पे मरून कलर का ले लिया है सिर्फ आपको दिखाने के लिए। अगर आप चाहो ना तो अपने बेडशीट से मैच करता हुआ कोई सा भी कार्डबोर्ड ले सकते हो और उसके ऊपर या चाहो तो कोई पेपर लगा दो या कपड़े लगा दो और फिर हम इसको कॉर्नर में लगाएंगे क्योंकि ये जो कॉर्नर होता है ना इसमें लोग कम ही सोते हैं, वो स्पेस जो है आपका खाली ही होता है। तो आप इस स्पेस को यूज़ कर सकते हो एज अ study एरिया, तो जिससे कि आपको चीज़ें बार बार हटानी नहीं पड़ेंगी। तो अब आपको सारी की सारी चीज़ें कलेक्ट कर लेनी है जिन जिन चीज़ों का आपको study के टाइम पे ज़रूरत पड़ सकता है। फॉर एग्ज़ाम्पल आपके कलर्स, आपके सेलो टिप्स वगैरह, आपके पेन पेंसिल, एक पानी की बॉटल, ये सारी की सारी चीज़ें आपको एक जगह पे रख लेनी है। और हाँ, एक गलती मैंने की थी जो कि आप मत करना। तो सबसे पहले तो आप ये देख लो कि ये जो Organization एंड इस टाइप का डीआईवाई ऑर्गेनाइज़र मैंने बनाया था जिसको मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, जिसमें मैं अपने एक रफ़ कॉपी, एक डायरी, अपनी बुक, अपना एक नोटपैड, अपने स्पेक्स, अपने ईयरफोन और कुछ पेपर पिन वगैरह, कुछ क्लिप, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे रख रहे हैं जिससे कि हमें अपने study के टाइम पे डिस्ट्रैक्ट ना होना पड़े और सारी की सारी चीज़ें एक जगह पे मिल जाएं। हाँ, एक गलती मैंने की थी यहाँ पे, जो मैंने कार्डबोर्ड यूज़ किया है ना, उसके नीचे मैंने कुछ सपोर्ट नहीं लगाया था। तो मैं इसको क्या करूँगी कि पहले मैं इसको हटा करके बेड के साइड में जो स्पेस है उसमें कुछ चीज़ें फिल कर दूँगी। फॉर एग्ज़ाम्पल पिलो, कर्टन, जो भी मिले उसको उसके पीछे कवर कर दो, जिससे इसको कार्डबोर्ड को थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाएगा और आपकी जो चीज़ें हैं वो गिरेंगी नहीं। तो येस, ये ज़रूरी था क्योंकि आपके साथ भी ऐसा होता तो फिर आप परेशान हो जाते। तो don't worry, ये सबके साथ होता है, कोई भी परफेक्ट नहीं होता बिल्कुल। तो ये छोटी मोटी गलतियाँ हैं जिनके लिए आप इन hacks का यूज़ कर सकते हो। और ये वाला Study Table तो आपने मेरी वीडियो में देखा ही था, तो अगर आप चाहो तो इस तरीके से Study Table बना लो। बट मेक श्योर कि आपके पास एक Study Table हो, चाहे ये हो, चाहे आप ख़रीद के ले आओ या चाहे आप किसी भी तरीके से यूज़ करो, बट इस तरीके से आपको शॉर्टकट में आपका study एरिया ऑर्गेनाइज करना है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना है। एक पिलो रख लेना है पीछे के साइड में ताकि आपको बैक सपोर्ट मिले।
सो, इस तरीके से आप अपनी ज़रूरत की चीज़ें जो हैं सारे, अगर आप लेफ्टी हो तो आप लेफ़्ट साइड में रखो, अगर आप राइट हैंड हो तो आप राइट साइड में रखो।
इससे क्या होगा, आप स्ट्रेट बैठ पाओगे और आपको नींद वगैरह नहीं आएगी और आप ज़्यादा टाइम तक पढ़ पाओगे। क्योंकि इससे क्या होता है ना, आप कंफर्टेबल हो गए, आपका जो टाइम है वो बहुत ज़्यादा वेस्ट नहीं होगा। और इस तरीके से आप अपना study एरिया बहुत ही अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कर सकते हो। और जब आपको सोना हो तो आप इस टेबल को साइड में हटा करके इसी बेड पे सो भी सकते हो। और सो मैंने इस वीडियो में बहुत ज़्यादा कुछ एक्स्ट्रा नहीं बताया है, बस सिंपल सी चीज़ें बताई हैं जिसको कि हर कोई कर सके। अगर कोई छोटा बच्चा है वो भी कर सकता है इस चीज़ को। तो आपके पास क्योंकि आप स्टूडेंट हो, टाइम कम होता है ना, तो इस तरीके से आपका study एरिया आप ऑर्गेनाइज़ कर सकते हो।
सो, इस वाले बॉक्स की जगह पे आप चाहो तो सिंपल सा कोई बॉक्स ले लो, वो भी बहुत अच्छा आपका टेबल जो है कुछ मिनटों में बन करके तैयार हो जाएगा। तो अगर आपको DIYs करना नहीं अच्छा लगता है या आप बहुत ज़्यादा आलसी हो ना, ये वाला हैक ट्राई करना। कोई सिंपल सा बॉक्स लो और उसके अंदर आप ना घर में जितने पुराने कपड़े भरे हुए हैं उनको ले आओ और डाल दो और उसके बाद उस बॉक्स को ऊपर से कवर कर दो, जिससे वो बहुत अच्छा सॉलिड आपका टेबल बन करके तैयार हो जाएगा। सो I hope video आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी, क्योंकि आपने देखा इतना ईजी था सब कुछ अरेंज करना, तो इतना इजी है कि आपका बहुत कम टाइम लगेगा और बहुत अच्छे से आप अपना स्पेस ऑर्गेनाइज कर सकते हो। And you know what, organise space में अगर आप पढ़ाई करोगे, नीट एंड क्लीन एरिया होगा, आपका बहुत अच्छे से पढ़ाई में मन भी लगेगा। तो ये सारी चीज़ें जो है ना वो ट्राई किया करो और इस तरीके से क्या होगा कि आप अपने घर में भी अपने मम्मा को भी हेल्प कर पाओगे, एटलीस्ट उनको आपका रूम तो क्लीन नहीं करना पड़ेगा।
मैंने अपनी लास्ट वीडियो में जो क्वेश्चन पूछा था उसका सबसे सही और सबसे पहले जो आंसर दिया था वो दिया था तेजस्वी ने।
माधुरी पाटिल ने एंड सुनीता यादव ने। बिकॉज़ हमारा जो इंडिया है वो 15 अगस्त 1947 में आज़ाद हुआ था और 2020 में इसे हुए थे 74 इयर्स। जो 74 इयर्स जिन लोगों के क्वेश्चन है वो भी सही हैं, बट अभी 2021 में 75 इयर्स हो गए।
एंड आई होप video आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। सो video को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, stay home, stay safe.